Semi automatic washing machine लिया जाए या फिर automatic, top load washing machine लिया जाए या फिर फ्रंट लोड, कितने केजी का washing machine लिया जाए, फीचर कौन कौन से होने चाहिए, उसमें मोटर कौन सा लगा होना चाहिए, डायरेक्ट ड्राइव मोटर या फिर बेल्ट ड्राइव मोटर कौन सा बढ़िया होता है, ड्रम कौन सा बढ़िया होता है, प्लास्टिक का या फिर स्टेनलेस स्टील का। दोस्तों ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो हर नए बायर को परेशान करता है जब वो पहली बार washing machine खरीदने जाता है। और ऐसे में अगर वो किसी दुकान पे जाता है तो दुकानदार बोलता है भैया ये वाला washing machine सबसे बेस्ट है, यही ले लीजिए। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना दिमाग इस्तेमाल करना है, क्योंकि हो सकता है उस washing machine पे उस दुकानदार को ज्यादा बेनिफिट मिल रहा हो, कंपनी ने उसे उस पे ज्यादा मार्जिन दे दिया हो, तो वो उस ब्रांड को प्रमोट कर रहा है। यहाँ पे उनको आपके फायदे से कोई मतलब नहीं है, उन्हें सिर्फ अपना फायदा चाहिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मुझे आपके फायदे से मतलब है, क्योंकि अगर आपका फायदा होगा तभी तो मेरा फायदा होगा। दोस्तों मेरा मकसद यही होता है कि आपको सबसे बेस्ट प्रोडक्ट सजेस्ट किया जाए जिससे कि आप जिंदगी भर उसके मजे ले सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप अपने लिए अपने बजट में एक best washing machine खरीदने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएंगे वीडियो के एंड तक। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मेरा नाम है santosh और आप देख रहे हैं khoji santosh। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके अपने भाई को सपोर्ट करें। दोस्तों अगर आप अपने लिए एक नया washing machine खरीदने की सोच रहे हैं और बहुत ज्यादा कंफ्यूज हैं तो आज मैं आपको पांच ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा जिसको कि समझने के बाद आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाएंगे और अपने बजट में एक best washing machine सेलेक्ट कर पाएंगे। दोस्तों इन पांचों पॉइंट में नंबर वन और नंबर थ्री सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो प्लीज आप इन दोनों पॉइंट को जरूर देखिएगा। तो जो सबसे नंबर वन पॉइंट है वो है types of washing machine. Mostly washing machine दो प्रकार के होते हैं, एक सेमी ऑटोमेटिक washing machine और दूसरा ऑटोमेटिक washing machine. दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिक washing machine में भी दो वेरिएंट आते हैं, पहला आता है टॉप लोड washing machine और दूसरा आता है फ्रंट लोड washing machine. सबसे पहले जानते हैं सेमी ऑटोमेटिक washing machine के बारे में। दोस्तों जैसा कि नाम से ही पता चलता है, सेमी ऑटोमेटिक मतलब यहाँ कुछ काम मशीन करता है और कुछ काम आपको मैनुअली करना पड़ता है। इसमें आपको दो बकेट मिलते हैं, जिसमें एक बकेट में कपड़े वॉश किए जाते हैं और दूसरे बकेट में कपड़े को ड्राई किया जाता है, सुखाया जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपको मैनुअली कपड़े को डालना होता है, फिर डिटर्जेंट डाल के और फिर वहां पे आपको खड़े होके देखना होता है कपड़ा कितनी देर में साफ हुआ। दोस्तों जब कपड़े धुल जाते हैं यानी कि वॉश हो जाते हैं, उसके बाद आपको एक बकेट में से निकाल के ड्राई वाले बकेट में डालना होता है ताकि कपड़े बढ़िया से खंगाल के साफ सुथरे सूख जाएं। दोस्तों यहाँ पे आपको काफी मैनुअल टास्क करना पड़ता है, आपको देखना पड़ता है कपड़े वॉश हुए, आपको देखना पड़ता है कपड़े सूख गए और फिर आपको उसमें से बाहर निकालना पड़ता है। दोस्तों इस washing machine की स्टार्टिंग प्राइस रेंज होती है आठ हजार से लेकर चौदह हजार के बीच में। दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस washing machine के प्रो एंड कॉन्स के बारे में। सबसे पहले प्रोज की बात करेंगे तो दोस्तों ये washing machine काफी सस्ते होते हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया इसका स्टार्टिंग रेंज आठ हजार से लेकर चौदह पंद्रह हजार के बीच में आता है। दोस्तों साथ ही साथ इस washing machine में सफाई काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप मैनुअल काम ज़्यादा करते हैं। दोस्तों इसमें आपको पानी और बिजली की बहुत ज़्यादा बचत होती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैनुअल पानी डालना होता है, आप अपने हिसाब से पानी डालते हैं और जाहिर सी बात है जब पानी की बचत होगी तो बिजली की बचत होगी। इसका मेंटेनेंस भी बहुत कम आता है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मैकेनिज्म यूज नहीं होता है, बहुत सारे पार्ट्स यूज नहीं होते क्योंकि ये सेमी ऑटोमेटिक washing machine होता है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, ये भारत का सबसे ज़्यादा बिकने वाला washing machine है, क्योंकि ये सबसे लोएस्ट प्राइस रेंज में आता है। दोस्तों अब बात करते हैं इसके कॉन्स की। दोस्तों इसका सबसे बड़ा कॉन्स होता है कि इसमें टाइम और मेहनत ज्यादा लगता है। दोस्तों आपको वहां पे खड़े होकर देखना पड़ता है कि कपड़े धुले या नहीं धुले। जब धुल जाते हैं तो आपको दूसरे बकेट में ड्राई करने के लिए डालने पड़ते हैं, और अगर ऐसे में आप एक वर्किंग हैं तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा टफ काम हो जाता है। वर्किंग के लिए ये washing machine ठीक नहीं होता है। और दोस्तों साथ ही साथ ये थोड़े ज़्यादा जगह भी कवर करते हैं, क्योंकि ये थोड़े बड़े साइज के आते हैं। तो अगर आपके पास टाइम की कोई प्रॉब्लम नहीं है और मैनुअल काम करने से कोई हिचकिचाहट नहीं होगी और आप एक सस्ता washing machine और टिकाऊ washing machine ढूंढ रहे हैं, तो दोस्तों सेमी ऑटोमेटिक washing machine सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा आपके लिए, आप इसको खरीद सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं ऑटोमेटिक washing machine के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि नाम से ही पता चलता है, ऑटोमेटिक, यहाँ पे हर काम ऑटोमेटिक ढंग से हो जाता है। आपको सिर्फ उसमें कपड़े डाल देने हैं, डिटर्जेंट डाल देने हैं और दोस्तों वो अपने हिसाब से पानी उसमें ले लेगा और फिर उसका एक लिमिट टाइम प्रोसेस होगा। उस टाइम प्रोसेस में वो कपड़े को वॉश करके सुखा के और फिर वो मशीन को बंद कर देता है। यानी कि अगर आप घर में है भी नहीं फिर भी वो कपड़े आपके सूख जाएंगे और बाद में मशीन भी बंद हो जाएगी, इससे पावर भी कंजप्शन नहीं होगा। ऑटोमेटिक washing machine में आपको कोई मैनुअल काम नहीं करना पड़ता। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, ऑटोमेटिक washing machine में दो प्रकार के होते हैं, पहला टॉप लोड washing machine और दूसरा फ्रंट लोड washing machine. दोस्तों बात करें टॉप लोड washing machine की, टॉप लोड washing machine भी कुछ सेमी ऑटोमेटिक washing machine के जैसा ही होता है, क्योंकि इसमें भी कपड़े ऊपर से ही डालने होते हैं और यहाँ आपको एक काम नहीं करना होता है, आपको खड़े रह के निगरानी नहीं करनी पड़ती है, आपने सिर्फ कपड़े डालने हैं और फिर आपको भूल जाना है। आपके कपड़े को वॉश करके ड्राई करके और फिर आपको रेडी कर देता है। तो ये सेमी ऑटोमेटिक washing machine से ही मिलता जुलता है, लेकिन यहाँ पे सारे काम ऑटोमेटिक ढंग से होते हैं। ये washing machine 12,000 के प्राइस रेंज से स्टार्ट होते हैं और 20,000 के प्राइस रेंज तक जाते हैं, डिपेंड करता है आप कौन सा washing machine खरीद रहे हैं। तो दोस्तों चलिए अब जान लेते हैं इसके प्रो एंड कॉन्स के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले प्रोज की बात करें, ये washing machine ज्यादा महंगे नहीं होते क्योंकि 12,000 से 20,000 के रेंज में आते हैं। तो ये washing machine ज्यादा जगह भी नहीं कवर करते हैं क्योंकि ये वर्टिकल खड़े होते हैं। दोस्तों इसमें समय और मेहनत दोनों की बचत होती है क्योंकि यहाँ पे सारा काम ऑटोमेटिक ढंग से होता है और दोस्तों इसको यूज करना काफी आसान होता है और ये काफी सेफ भी होता है। तो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि अगर आपका washing machine वॉश कर रहा है कपड़े को तो बीच में आप कपड़े को डाल भी सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। जैसे कि मेरी हॉबी है, मैं कपड़े को बीच बीच में डालता रहता हूं। तो दोस्तों यहां पे आपको ये बेनिफिट मिलता है, आप साइकिल के दौरान बीच में कपड़े डाल भी सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज होता है। अब दोस्तों बात करें इसके कॉन्स की, तो दोस्तों टॉप लोड washing machine में पानी और बिजली खपत बहुत ज्यादा होती है क्योंकि दोस्तों इसमें जो ड्रम होता है वो वर्टिकल होता है और जब ड्रम में जब तक पूरी तरह से पानी भरता नहीं है इसमें वॉश नहीं होता है, तो यहाँ पे पानी खपत ज़्यादा होती है। और दोस्तों साथ ही साथ इसमें कपड़े उतने अच्छे साफ नहीं होते हैं, क्योंकि दोस्तों इसका जो मोटर होता है वो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, यानी कपड़े एक ही जगह पे घूमते रहते हैं, तो उतनी बहुत अच्छी सफाई यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। ये इसका बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है। अगर आप एक वर्किंग है, आपके पास टाइम की प्रॉब्लम है और आप मैनुअल काम नहीं करना चाहते हैं और आपका बजट भी थोड़ा कम है, तो आपके लिए ये washing machine बेस्ट होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कम बजट में और आपको ऑटोमेटिक washing machine का रेंज मिल जाता है। दोस्तों साथ ही साथ इसमें आपको ज़्यादा फीचर्स मिल जाते हैं और ज़्यादा वॉशिंग मोड्स मिल जाते हैं सेमी ऑटोमेटिक washing machine की तुलना में। अब दोस्तों बात करते हैं फ्रंट लोड washing machine के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि नाम से ही पता चलता है फ्रंट लोड, दोस्तों यहाँ पे कपड़े आपको सामने से डालने होते हैं। और दोस्तों इस washing machine की प्राइस रेंज स्टार्ट होती है बीस हज़ार से लेकर चालीस पचास हज़ार साठ हज़ार तक रेंज में ये washing machine जाता है। डिपेंड करता है आप कितने केजी का washing machine ले रहे हैं। दोस्तों ये washing machine सबसे बेस्ट washing machine होता है, क्योंकि यहाँ पे वॉशिंग क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त होती है और इसमें फीचर्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। डिफरेंट डिफरेंट कपड़े के लिए डिफरेंट डिफरेंट आपको फीचर्स मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्टीम का फीचर्स मिल जाता है, यानी कपड़े का जर्म्स भी मारता है। साथ ही साथ आपको हीटर का फीचर्स मिल जाता है, आप गर्म पानी में भी कपड़े को वॉश कर सकते हैं, ये हीटर का फैसिलिटी होता है। और दोस्तों साथ ही साथ इसमें इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब नंबर ऑफ फीचर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। दोस्तों चलिए बात करते हैं फ्रंट लोड washing machine के प्रो एंड कॉन्स के बारे में। तो सबसे पहले प्रोज की बात करेंगे। दोस्तों इस washing machine में कपड़े हाई क्वालिटी के धुलते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें नंबर ऑफ मोड्स भी ज़्यादा होते हैं। इसका जो वॉशिंग मेथड होता है वो होता है 360 डिग्री पे ये घूमते रहते हैं, यानी कि जैसे आपने देखा होगा धोबी पछाड़, जैसे कि धोबी लोग उठा उठा के कपड़े को पटकते हैं और कपड़े ज़्यादा साफ होते हैं, उसी तरह से इस washing machine में भी वो कपड़े को उठा उठा के पटकता है और कपड़े बहुत ज़्यादा साफ होते हैं, हाई क्वालिटी की वॉशिंग क्वालिटी मिलती है। दोस्तों साथ ही साथ इसमें पानी और बिजली की बचत होती है। अब आप कहेंगे इसमें पानी और बिजली की बचत कैसे होती है, तो मैं इसको एक उदाहरण के साथ आपको समझा रहा हूं। दोस्तों मान लेते हैं ये एक washing machine है और ये एक टॉप लोड washing machine है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, टॉप लोड washing machine का जो ड्रम होता है वो वर्टिकल होता है और फ्रंट लोड washing machine का ड्रम होता है हॉरिजॉन्टल होता है। तो दोस्तों मान लीजिए ये टॉप लोड washing machine है और ये कपड़ा है, ये पेन एक कपड़ा है, मैंने इसको इसमें डाला, मतलब washing machine में मैंने कपड़े को डाला, तो आप देखेंगे कि ये कपड़ा का पार्ट आधा सूखा है और आधा ही का पार्ट अंदर गया है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप इस पूरे कपड़े को अगर भिगोना चाहते हैं तो आपको पानी यहां तक डालना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों अगर यही इस बकेट को हम हॉरिजॉन्टल मोड में कर देते हैं, यानी कि हम फ्रंट लोड washing machine में कर देते हैं, तो आप देखिएगा ये कपड़ा बिल्कुल तर पानी में भीग चुका है, यानी कि हॉरिजॉन्टल मोड में है। और दोस्तों ये हॉरिजॉन्टल मोड में ऐसे वर्क करता है, तो मतलब कपड़े को घुमा घुमा के ये साफ करता है। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा बचत होती है। रिपोर्ट्स के अनुसार कि अगर आपको टॉप लोड washing machine में एक कपड़े को धोने में 10 लीटर पानी की ज़रूरत पड़ती है, वहीं पे फ्रंट लोड washing machine में एक कपड़े को धोने में सिर्फ और सिर्फ 4 लीटर पानी की ज़रूरत होती है, यानी कि यहाँ पे आपको 40% पानी की बचत होती है। तो दोस्तों अगर ऐसे में आप एक ऐसे जगह पे रहते हैं जहाँ पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत है, तो आपके लिए front load washing machine best होगा। ऑब्वियस सी बात है, अगर पानी की खपत कम होगी तो बिजली की भी खपत कम होगी। साथ ही साथ दोस्तों इसमें आपको ज़्यादा फीचर्स मिल जाते हैं और ज़्यादा मोड्स मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कपड़े के लिए डिफरेंट मोड्स मिलते हैं। जैसे कि अगर आप चाइल्ड्स का एक बेबी का कपड़ा वॉश कर रहे हैं तो बेबी के कपड़े काफ़ी मुलायम होते हैं और उसे कम आरपीएम पे घुमाया जाता है, तो दोस्तों उसका अलग मोड्स होता है। और दोस्तों अगर आप किसी कपड़े को गर्म पानी में धोना चाहते हैं तो वहाँ पे हीटिंग का ऑप्शन होता है, पानी को गर्म करके आप कपड़े को वॉश करते हैं। साथ ही साथ वहाँ पे स्टीम का भी ऑप्शन होता है, अगर आप एक कपड़े में जम्स हैं तो वो स्टीम उस जम्स को मार देता है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको फीचर्स और बहुत ज़्यादा मोड्स मिल जाते हैं तुलना में टॉप लोड washing machine के। दोस्तों बात करते हैं इसे कॉन्स की, तो दोस्तों ये washing machine बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, महंगे होते हैं। जैसे मैंने आपको पहले बताया, ये स्टार्टिंग बीस हज़ार से जाते हैं और ये पचास साठ हज़ार तक जाते हैं, डिपेंड करता है आप कितनी कैपेसिटी का washing machine ले रहे हैं। दोस्तों इसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ये बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए सेफ नहीं है, क्योंकि दोस्तों अगर आपके घर में बुजुर्ग माता और उन्हें कमर और घुटनों में पेन है तो दोस्तों जैसा कि पहले बताया था मैंने आपको, यहाँ पे कपड़े नीचे से झुक के डालने होते हैं और दोस्तों ऐसे में अगर वो झुक के कपड़े डालते हैं तो उनके कमर और घुटने में प्रॉब्लम होती है, तो ये washing machine उनके लिए ठीक नहीं होता है। और दोस्तों मैंने बच्चों के लिए कैसे बताया, तो दोस्तों जब आपके घर में कोई छोटे बच्चे हैं कि एक साल के अंदर के अगर बच्चे हैं, तो दोस्तों बहुत सारी ऐसी दुर्घटनाएं हो गई हैं कि बच्चे उस ड्रम में जाकर छिप जाते हैं और फिर दुर्घटनाएं हो जाती हैं जिससे कि दिल दहल जाता है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सावधानी रखनी पड़ेगी। अगर आपके घर में बूढ़े माता पिता या बुजुर्ग लोग हैं या फिर बच्चे हैं, इस washing machine को आपको काफ़ी सावधानी के साथ रखना पड़ेगा। दोस्तों मुझे इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज लगा कि इसमें आप बीच में न तो कपड़े को डाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते हैं। जब तक एक वॉशिंग साइकिल पूरा नहीं होता है आप उसमें कोई एक्स्ट्रा कपड़े ना तो डाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर आप बीच में उसका दरवाजा खोल लेते हैं तो सारे पानी और वॉशिंग पाउडर बाहर आ जाते हैं। जब तक वो साइकिल पूरा नहीं होता आप उसमें से कपड़े न तो डाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते। और दोस्तों साथ ही साथ ये थोड़े ज़्यादा स्पेस भी कवर करते हैं, क्योंकि इनका ड्रम जो होता है हॉरिजॉन्टल मोड में होता है, तो ये थोड़ा ज़्यादा स्पेसियस होते हैं। दोस्तों ये थे इसे कुछ प्रो एंड कॉन्स। अब चले जान लेते हैं किनके लिए ये washing machine परफेक्ट होने वाला है। दोस्तों अगर आपके पास पैसे की प्रॉब्लम नहीं है, बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है और आप एक नीट एंड क्लीन और हाई क्वालिटी की वॉशिंग चाहते हैं, मोड्स ज़्यादा चाहते हैं, तो दोस्तों आप फ्रंट लोड washing machine ले सकते हैं, ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होगा। दोस्तों अब बात करते हैं पॉइंट नंबर दो की आपको कितने केजी का washing machine लेना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे केजी से मतलब washing machine के वेट से नहीं है, केजी से मतलब कपड़े की वेट से होता है। और दोस्तों कितने केजी का आपको washing machine लेना चाहिए, इसके लिए सबसे पहले ये जानना चाहिए कि आपके फैमिली में कितने मेंबर है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक पैरामीटर शो कर रहा हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए कितने केजी का washing machine बेस्ट होगा। दोस्तों अगर आपके घर में दो एडल्ट हैं तो आपके लिए पाँच से छः केजी का washing machine परफेक्ट होगा। वहीं अगर आपके घर में दो एडल्ट और दो बेबीज हैं तो आपके लिए आठ केजी का washing machine परफेक्ट होगा। दोस्तों अगर आपकी एक लार्ज फैमिली है, नंबर ऑफ फैमिली ज़्यादा है, तो आपके लिए नौ से दस केजी का washing machine परफेक्ट होगा। तो दोस्तों आप अब समझ गए होंगे कि आपके फैमिली में कितने लोग हैं और आपको कितने केजी का washing machine लेना चाहिए। तो अभी तक आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप मुझसे इंस्टाग्राम पे कुछ पूछना चाहते हैं या मुझसे कोई सवाल जवाब करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। मेरी आईडी यहाँ पे शो हो रही है। अब दोस्तों बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की कि उसमें फीचर्स कौन-कौन से होने चाहिए। कोई भी ऑटोमेटिक washing machine ले उसमें नंबर ऑफ फीचर्स ज़्यादा होना चाहिए, वॉशिंग मोड ज़्यादा होना चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट कपड़े के लिए डिफरेंट मोड होने चाहिए। दोस्तों साथ ही साथ आपको ये भी देखना है उसका ड्रम किस चीज़ से बना हुआ है, प्लास्टिक का बना हुआ है या स्टेनलेस स्टील का बना है। दोस्तों स्टेनलेस स्टील का ड्रम काफ़ी बेस्ट होता है क्योंकि उसमें वॉशिंग क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन होती है। तो साथ ही साथ आपको ये भी जानना है Types ऑफ मोटर। दोस्तों उसमें दो प्रकार के मोटर लगे होते हैं, एक होता है डायरेक्ट ड्राइव मोटर और दूसरा होता है बेल्ट ड्राइव मोटर। दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट ड्राइव मोटर सबसे बेस्ट होते हैं क्योंकि उनको चलाने के लिए किसी मैकेनिज्म की जरूरत नहीं होती है, और जो बेल्ट ड्राइव मोटर होते हैं वो बेल्ट से लगे होते हैं और दोस्तों टाइम टू टाइम वो बेल्ट ढीले हो जाते हैं जिससे कि आपको वहां पे मेंटेनेंस का खर्चा ज्यादा बढ़ता है। दोस्तों डायरेक्ट ड्राइव मोटर बेस्ट होते हैं। साथ ही साथ आप उसके आरपीएम को चेक करें, यानी कि उसका रोटेशन पर मिनट कितना है। दोस्तों एक हज़ार से लेकर सोलह सत्रह सौ तक के होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों जितना ज्यादा आरपीएम होगा आपके कपड़े उतने ही ज्यादा बढ़िया साफ होके निकलेंगे। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट फीचर उसमें ये होना चाहिए बैकअप मेमोरी का, क्योंकि दोस्तों बैकअप मेमोरी से मतलब ये होता है कि जैसे कि आप कपड़े को वॉश कर रहे हैं, सडनली लाइन कट गई और जब बिजली दोबारा आती है तो वो आपका प्रोग्राम फिर से स्टार्ट हो जाता है, यानी कि रीस्टार्ट हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपके washing machine में मेमोरी बैकअप का प्रोग्राम है, फीचर्स है, तो आपका washing machine वहीं से स्टार्ट होगा जहां से बिजली कटी थी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, इसको जरूर कंसीडर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप एक फ्रंट लोड washing machine ले रहे हैं तो उसमें स्टीम फीचर है या नहीं है, हीटर का फीचर है या नहीं है, इन्वर्टर टेक्नोलॉजी मोटर है या नहीं है, ये सब भी बहुत पॉइंट की चीजें हैं, आप इसको जरूर कंसीडर करें। अब दोस्तों बात करते हैं पॉइंट नंबर चार की, जो कि है सर्विस एंड वारंटी। दोस्तों आप कोई भी नया washing machine खरीदने जाए उस पर आप जरूर देख लें उस पर वारंटी कितने सालों की है। दोस्तों वारंटी इसमें दो तरह की होती है, एक होती है मोटर की वारंटी और दूसरी होती है पूरी washing machine की वारंटी। तो आप कोशिश करें कि मैक्सिमम से मैक्सिमम वारंटी वाला washing machine ही परचेस करें। तो पांचवा जो पॉइंट है वो है star rating and power consumption का। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि washing machine में आपको बहुत ज़्यादा पावर कंजप्शन होता नहीं है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप washing machine को रेगुलर यूज तो करते नहीं है, मैक्सिमम से मैक्सिमम सप्ताह में एक या दो बार। तो दोस्तों यहाँ पे अगर स्टार रेटिंग थोड़ा सा कम भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको कोई कह रहा है कि आप 5 स्टार रेटिंग वाली washing machine ले लें, आपको ज़्यादा पैसे बचाएगी, तो दोस्तों यहाँ पे आपको वो नहीं करना है। आपको समझना है कि आपको कितनी ज़्यादा उसका यूज़ करना है। दोस्तों किसी भी घर में एक सप्ताह में एक दो बार ही washing machine यूज़ होता है, तो अगर ऐसे में आप 3 स्टार washing machine भी परचेस कर लेंगे तो मेरे ख्याल से कोई ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होने वाली है। तो प्राइस में थोड़ा डिफरेंस ज़रूर हो जाएगा, क्योंकि 3 स्टार washing machine थोड़ी सी सस्ती आएगी और 5 स्टार रेटिंग वाली washing machine थोड़ी सी महंगी आएगी। तो दोस्तों यहाँ पे अगर फीचर्स ठीक ठाक मिल रहे हैं उस 3 स्टार वाले रेटिंग में, सब कुछ ठीक ठाक है, आपके बजट में है, तो आप 3 स्टार रेटिंग वाले भी washing machine ले सकते हैं। दोस्तों ये थे वो 5 इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि एक नया washing machine खरीदने से पहले आपको जानना बहुत जरूरी होता है। और दोस्तों मुझे ये पक्का विश्वास हो गया होगा कि आप भी अपने लिए डिसाइड कर चुके होंगे कि आपको कैसा washing machine लेना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के नए वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।